नमस्कार आप देख रहे हैं MKN और मैं हूँ आपके साथ चंदर शेखर त्रिशूल आपके साथ और आज हम बात करेंगे बी एच नंबर की क्या है बी एच नंबर कैसे काम करता है इससे क्या बदलाब आएगा किन किन लोगों को ये सुविधा मिलेगी और क्या है इसे अपला अगर आप नौकरी की वजह से हर दो-चार साल में एक जगह से दूसरी जगह आते जाते रहते हैं तो आपके लिए एक खुशकबरी है अब आपको किसी भी राज्ज में जाने पर अपनी गारी का दोबारा रेजिश्टेशन नहीं करवाना पड़ेगा दरसल सरकार नई वी इरीज का नंबर मिलेगा और यहीं नंबर पूरे देश में काम करेगा यानि आप अपने वाहन को दूसरे राज्ज में ले जाएंगे तो आपको वाहन का दोबारा रेजिशन नहीं कराना होगा बता दें कि यह योजना 15 सितंबर के आसपास शुरू होने वाली है Motor Vehicle Act 1988 के सेक्शन 47 के मुदाबिक आप किसी भी राज्ज में एक साल तक दूसरे राज्ज की वाहन को चला सकते हैं एक साल के अंदर आपको अपनी वाहन को रजिस्टर कराना होता है इसके लिए पुराने आटियों से एनुसी लाना जरूरी होता है हर राज्ज में ये प्रोसेस अलग-अलग है और डॉक्यमेंट भी अलग-अलग लगते हैं इस वजह से लोग दूसरे राज्ज में अपने वाहन का दोबारा रेजिस्टरेशन कराने से कतराते हैं वाहन नंबर से पता चलता है कि वे किस राज्ज में रेजिस्टर है जाए नंबर प्लेट पर बी एच से नंबर की शुरुवात होगी। वन नेशन वन पोलिसी रहेगी तो किसी भी स्टेट में जा सकते हैं। वन नंबर वन नेशन यह कई ऐसी जो ठकाव कागजों की परक्रिया है उसी दिशा में एक बड़ा हुआ बड़ा कदम है। और इसी योजना से उन लोगों को लाव होगा जो केंदर सरकार की नौकरी में हैं, सेना में या प्राइवेट नौकरी में हैं और जिनका ट्रांसफर होता रहता है। प्रस्तावित प्रक्रिया से न केवल समय बचेगा, बलकि हर बार राज बदलने पर सामने आने वाली परिशानियों से भी मुक्ती मिल जाएगी। इसी के साथ जटिल कागजी कारवाई से भी मुक्ती मिलेगी क्योंकि यह प्रक्रिया पूरी तरह से ऑनलाइन होगी। अभी भारत सरकार के जो मौर्थ है Ministry of Road, Transport and Highways इन्होंने एक जो transferable employee होता है उनकी सोविधा के लिए बीएच सिरीज जारी करने का नेने लिया यह दपी यह 15 सितंबर से लागू होगी इसके पहत Central Government के और State Government के employee प्लस ऐसी private company जिनके ओफिसे चार राज्यों में कम से कम हो उनके employees अगर नई गाड़ी खरीकते हैं तो यह बीएच सिरीज के हिसाब से उनका registration हो जाएगा और अभी तक चुँकि एक राज्य से दूसरे राज्यों में जाने पर registration change कराना पड़ता है तो ऐसे transferable employees के लिए संभवत एक सोईदा को धान में रखते हैं कि उनको number plate change, registration number भी change नहीं करवाना पड़ेगा और इसके लिए मामुली सी tax की दरदी थोड़ा अंतर किया गया उसके भुक्तान की जो एक आउधी है, periodosity है अगर आपकी गारी दूसरे राज्य की है तो आपको गारी के registered RTO से NOC लेना होगा नए RTO में आपको कम से कम 2 साल का road tax देना होगा आपका पुराना RTO tax refund हो जाएगा आप कब तक राज्यों में रहेंगे? इस हिसाब से आप 2K multiple में 14 साल तक का tax एकठा भी जमा कर सकते हैं अब आप BH Series के लिए apply कर सकते हैं company से जुड़े document, गारी के registration और खुद के document की जरूरत होगी नए वाहनों के लिए BH Series का registration वाहन खरीदते समय ही किया जा सकता है एक बदलाब है जो एक बड़े देश में ऐसे छोटे छोटे बदलाब और समय पर होने वाले बदलाब निश्चित रूप से देश को एक नई दिशाप्रदान करते हैं और तमाम ऐसी परक्रियाएं जो काफी पुरानी हो चुकी हैं और जिनका कागजी प्रोसिद बहुत ज़्यादा लंबा है कोई करमचारी ऐसा है जो चार राज्यों से ज़्यादा जगह आता जाता है और लगातार दो दो तीन तीन साल रहता है तो उसके लिए बहुत सुविधा का ये मामला है सुविधा की ये बात है कि उसको एक नंबर ऐसा मिल जाएगा कि वो कहीं भी रहे तो उसका एक ही नंबर रहेगा पूरे देश का वन नैशन वन नंबर रहेगा यह बहुत अच्छी शुरुवात और इस शुरुवात का फाइदा के इन सरकार के करमचारी और उन लोगों को जिनके कंपनी के आफिस चार राज्यों से ज्यादा है उनको निश्चित रूप से बड़ा फाइदा भी एच नंबर की नई शुरुवात यूनिफाई एक जो सिस्टम है पूरा उसको यूनिफाई करना होगा कि कैसे सारी चीजों को अब कोई राज कहीं एक व्यक्ति है और वो किसी राज्य में दो साल रहता है उसके बाद दूसरे राज्य में रहता है तो जब भी उसको दूसरे राज्य में प्रवेश करना है या उसको अपनी गाड़ी को वहां रखना है तो फिर से वही पुरानी प्रक्रिया के रजिस्टेशन को चेंज करवाना दुबारे आर्टियों के चक्कर लगाना एक लंबा प्रोसेस और यही एक ऐसी शुरुवात है कि वन नेशन व बड़ी सुविधा है कि इस तरह की शुरुवात निश्चित रूप से बड़ा कदम मील का पत्थर कई लाखों लोगों के लिए जो लगातार दूसरे राज्यों में प्रवास पर रहते हैं और लगातार जिनके रहने में राज बडलते रहते हैं जिनकी नौकरियों में उनको यह एक यात्रा करनी पड़ती है और एक ऐसा होता है कि कई कई राज्यों में लंबा समय उनको बिताना पड़ता है उनके लिए बहुत बड़ी सुविधा का और इस समय हमारे साथ हमारे महमान जुड़ चुके हैं प्रदीप पाराशर जी नमस्कार स्वागत आपका एमकेन पर हलो प्रदीप पाराशर जी स्वागत है आपका एमकेन पर प्रदीप पाराशर जी वन नेशन वन नंबर की जो प्रक्रिया प्रारंब की गई है और यह जो योजना लागू होने वाली है इसका फायदा कैसे लोगों को मिलेगा आपकी आवाज के लिए मिया रही है एक बार दुबारे जोड़ने की कोशिश करते हैं वन नेशन वन नंबर बड़ी शुरुआत एक ऐसी शुरुआत जो एक वाहन को दूसरे राज्ज में राइस्टर्ड कराने के लिए बहुत जो लंबी एक कागजी प्रक्रिया होती थी उस पर पूर्ण विराम और ऐसे करमचारी जो कई राज्जों में नौकरी करते हैं और जिनका लगातार तबादला होता रहता है क्या दो दो चार चार साल आने के अन्य राज्जों में रहते हैं उनके लिए बहुत बड़ी सुवधा निश्चत रूप से देश में वन नेशन वन नंबर की तैयारी एक मील का पत्थर सफर जो होता है वो सफर अगया उस्षचत सुग है यह जो एक लंबी कागजी प्रकिरिया है उसको रोककर यहरू एक नई शुरूवात की जा रही रही है इस्ते ऐक अक को मिलेगा लेकिन प्रदीब जी जो लोग कई राज्यों में लंबे लंबे समय जाते हैं उनको रइस्टड कराना पड़ता है अपना वीकल तो उनके लिए तो बड़ी सुधा ही है अगर आप एक जब एक देश के निवासी है और आप अगर महराज के मूल निवासी होके अगर राजस्तान में गारी चलाते हैं और आगर आपका आदार कार्ड उससे लिंक होता है तो उसे वन नेशन वन टेक्स रूट की और नंबर की जरूत नहीं है अगर आपका आदार कारी पे लिंक है तो आदार से उस आद्मी को टेस्ट किया जा सकता है इसे वैलिडेक्स और नोट जी लेकिन जो सरकार हमारे मिस्टर निचिन गड़गरी साफ जो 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 नहीं नियम ला रहे हैं उनसे पूछें कि आप आज आज आपन तो प्रदीब पाराशर जी आपका ये कहना है कि ये सुविधा या ये दुविधा इसको लागू होने से पहले और जो बदलाव हैं वो भी होने चाहिए आज आप ये देखिए बारत की जो भागोलिक इस्टिती है उस इस्टिती में हम उस चीज को पहले कितला आपजेक्ट पूरा पुर्टर पाएंगे पहले हमें अपने रोड कंडिशन सुदाने हैं पहले अपने को हमारे सिस्टम को सुदाना है आज ही आपके टोल पे टोल नहीं कर रहा है उसका स्कैनर काम नहीं कर रहा है और आपने फास्टेक लाउ कर दिया उससे को यूज नहीं है आप लिवेस में आप 21 सबी के इसाफ़ से यूरोप कंड़ी बनाना चाहते हैं लेकिन उसे उस इसाफ़ से आपका मेकेनिजम उस इसाफ़ से आपके अधिकारि यह बदलाव से पहले इन बड़े बदलावों से पहले सिस्टम में भी बदलाव जरूरी है जो शायद अभी तक नहीं हो पाया है बिल्कुल नहीं हो पाया है आज मैं आपको एक जानकारी देना चाहूंगा जिसमें आप बात कर रहे हैं मैं आज राजस्तान टूरिस का रह उसके लिए क्या सुजिदा पर पाएंगे एक टैक्सी राइवन सुबह से शाम तक गारी चलाता है आप उससे टोल लेते हैं लेकिन उसके लिए टॉयलेट की सुजिदा नहीं है उसके रुकने की सुजिदा नहीं है उसके लिए हाईवेज पे आपके पास तो निश्चित रूप से आपका मानना है कि यह वदलाव जो हो रहा है इससे पहले बड़ा वदलाव यह होना चाहिए कि जो मैकेनिजम है उसको प्रॉपर करना चाहिए बिल्कुल आपको पहले अपने इंसार को तैयार करना पड़ेगा उसके लाइव जी बहुत-बहुत जोडने के लिए प्रदीप पारशर जी कहीं ना कहीं जब लोगों से बात की जाती है लोगों से पूछा जाता है तो एक प्रदीप पारशर बता रहे थे कि यह बही एक प्रक्रिया है कि बड़े बदलावों से पहले मेकनिज्म को चेंज करना होगा और एक ऐसा मेकनिज्म लाना होगा जिससे लोगों की जो दुवधाय वो भी आसान हो और इस समय हमारे साथ दों हमारे महान जूर चुक्ए है होसें खान बीजे पी अलपिसंग्यक प्रकोष्ट के राश्ट्री अपाद्यक्ष है और स्वागता आपका ंपर कि अश्ट्व अजिस स्वागता आपका एंजिर्व करम आप मेरी आवाज को सुन पा रहे हैं हुसेन खान जी आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं अगे लाते हैं अगे लाते हैं अगे जी निश्चत रूप से कहीं ना कहीं एक जो बात निकल कर आती है वो यह है कि नए नियम आ रहे हैं नया मैकैनिस्म आ रहा है लेकिन जो नियम लागू कि जा रहे हैं उसमें पूरी तरह है उससे पहले एक जो व्यवस्था पर उसमें बड़े बदलाब की जरूप है और जमीनी इस्तर पर कई बार योजनाओं की लागू होने के बाद या योजनाओं के जारी होने के बाद उनकी जमीनी हकीकत कुछ और होती है और उससे आम नागरिक को रुबुरु होना पड़ता है तो कहीं ना कहीं आम नागरिक को जब आप सुविधाएं जारी कर रहे हैं जब आप योजनाय लागू कर रहे हैं तो यह खुसेन खान राष्ट्व पादेख्च हमारी महमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं हुसेन खान जी स्वागत आपका एमकेन पर है अँसे हमारा संपर्क नहीं हो पा रहा है नेटवर्क के कारण निश्चित रूप से जो एक नई योजना लागू की जा रही है और उस योजन का जो उद्देश है केंदर सरकार का और कि उद्देश यही के कैसे जो एक सफर है सड़क का वह आसान हो और उसमें जो एक लंबी कागजी प्रक्रिया है उसको कैसे कम किया जाए और शाहिए यही एक एचोटे छोटे ऐसे कदम हैं जिन से जोड़ा जा सकता है है हुसे खान हमारे साथ हैं हुद्धा का यह आवाज सुन पा ये एक ऐसी योजना कि जब आप मुझत कई राज्यों में यातरा करते हैं और लंबे लंबे समय दुकर नार्ज्य योजना Tanique अफिक एक लिवावश करते हैं तब आपको एक सुवधा एक ऐसी योजना जिसके माध्यम से लंबी कागजी प्रक्रिया से हट कर आपको एक नंबर मिलेगा और उस नंबर वन नेशन वन नंबर पर आप अपने वाहन को राइस्टेट करा कर और अपनी जो यात्रा है कि जब आपने एक राज्यम रहने वाले हैं उसको आसान कर सकते हैं और वन नेशन वन नंबर का फाइदा उठा सकते हैं हुसेन खान जी यह जो योजना है वन नंबर वन नेशन इसका फाइदा लोगों को कैसे मिलेगा हुसेन खान जी अब मैं तो भीज में थोड़के वहां यहां आया वह है वो चल रहा हुचा है यह आप आवाज सुन पा रहे हैं कि उनसे शायद वो नेट्वर्क में नहीं है संपर्क नहीं हो पा रहा है कि सबसे बड़ी बात जब लोगों की बीच में यह योजना कि जाएगी तो उसका लाब कि और इस समय हमारे साथ हमारे महमान जुट चुके हैं डॉक्टर वरुन परोहित कानून विशेशक वरुन परुजी स्वागत आपका इसका लाब लोगों को कैसे मिलेगा और तमाम जो सरकारी योजना है उनका जमीनी इस्तर पर जब आंकलन किया जाता है जैसे फास्ट्रेक जारी किया गया है तो हकीकत कुछ और होती है ऐसे में इसका लाब कैसे मिलेगा सबसे पहले जनता पार्टी को राजीव गांडी जी से माफी मांगनी चाहिए उन्होंने जब बदलाव की बास की ती कंपुटराइजेशन की टेकनोलोजिकल एडवासमेंट के इंडिया की तो बड़े नाटकरते थे बड़े आंदोलन किये उसकी इकलाबत की जी आज उसी टेकनोलोजी के उपर यह शासन भी कर रहे है उसका श्वे अपने साथ लेना जाते है अभी वन नेशन बार बार जो नेशन की बास किरो मैं इसी क्रिटिसिजम नहीं कर रहा हूं लेकिन आप बताईए हमारा सेडरल इस्ट्रेक्टर है राज्जे सरकारों के स्टेश सब्जेक्ट में बार बार गुस्पैक कर रहे हैं रशी कानून जो बदलाव किये स्टेश कर सकते हैं तो आप केंडर से आने वाले टाइम में आपको स्टेश सब्जेक्स में बिल्कुल इंटरफेर नहीं करना चीए अभी आप सोड़ी देर पहने बोलरे थे इंफरस्टर की चाहिनों में सॉफ्ट्वेर तैयार कर लिया गया है आली में आप देखिए गा जो इंकम टेक्ट का नया सॉफ्ट्व कर देते उनको उनको प्रॉब्लम नहीं आती आप एकदम से आरी आप डिक्लेर करें जा रहे हो इसके पीछे मंच्छा क्या है यह मेरे समझ में नहीं आ रहा है वरुन प्रोहित जी आपने दो बातें उठाई के फैडरल इस्ट्रक्चर को यूनिफाई किया जा रहा है और से सबसे बड़ा खतरा है कि रेवेन्यू शेरिंग कैसे किया जाएगा राज्यों के जो राजस वदिकार है उन पर कहीं कुठारा गाते यहीं आप कहना चाहरे हैं जो खतरा है इसके सब्सेश जरा जो साइट के अअभाराव खुशना चाहरा है मैंने आपको स्क्राइब कर देते ऐसे कुछ और लागू कर देते वो समस्या अगया व्यादैन जिन पापका आदमी सब्सेय जो आदमी जो और बीजा सब्सक्रार अब हो कर दोग तब बिल्कुल बिल्कुल आपने जो चिंताएं जाहिर किया उसका भी सरकार को ध्यान लगना चाहिए वरुन पुरोई जी बहुत-बहुत धन्यवाद आपका से जुड़ने के लिए बहुत बड़ी चिंता हैं कि जो फैडरल इस्ट्रक्चर है उसमें रेवेन्यू शेरिंग का जो मुद्दा है उस पर कहीं ना कहीं एक राज्यों के अपने अधिकार है और उनको सुरक्षित रखा जाना भी जरूरी है इस समय हमारे स्पेशल कर्स्पोनेंट गौरब गुपता हमारे साथ जुड़ चुके गौरब तमाम लोगों के बहुत सारे लोगों के अपने-पने मत हैं आप जब स्टोरी पूरी कर रहे थे और जब लोगों से आपने बा जो लोगों में देखा गया जिन से बात की गई तो उनको वन नेशन वन नंबर की पॉलिशी पसंद आ रही है अधिकतर लोगों को लोगों को यह लग रहा है कि जिस तरीके से एक राज्य से दूसरे राज्य में जाने वाले जो लोग है और उनके लिए यह बहुत अच्छ का जो शुम्क बार-बार देना पड़ता था वो नहीं देना पड़ेगा अच्छा इसका इसकीज के एक जो लाई जारी है यह जो इसके एक विशेष्टा है कि वन नेशन और वन नंबर वो वही कराएंगे जिनको जरूवत है जिनको फिलहाल के लिए यह है कि जिनको जरू कई इसके पूरे बारत में ठीलड हुआ उनको दूसरे रज्य में जाके न तो पुराने से कोई और नहीं नहें नहीं जाके कौई नहीं नहीं पर ऑड़ेगा या रिजिस्टेशन कराना परेगा Euomo принत cerca की नहें शुम्क देना और पूरी तरीक्ये से प्रिक्रिया 15 सितंबर से जारी हो जाएगी लागू हो जाएगी और शायद लोग इसका पंदरे सितंबर से जो नई गाड़ी आं जो लोग लेने वाले हैं वो इसका लाव ले सकेंगे गौरव आप मेरी आवाज सुन पर रहे हैं जो नई गाड़ियां जो लोग लेने वाले हैं जो लोग कई राज्यों में प्रवास पर रहते हैं वो इस योजना के लाब उठा पाएंगे जी हाँ बिल्कुल दिए योजना के लागू होते ही जो नई गाड़िया ले रहे हैं वो इसका तुरंट लाब उठा सकेंगे उनको अपने कंपनी से जो अगर एक राज्य से दूसरे राज्य जिनको जाना पड़ता है जिनका तबाद ये होते रहते हैं वो अपनी कंपनी से या अपने संबंदित विबाग से एक डॉक्योमेंट लेंगे और उसके थ्रूर रजिस्ट्रेशन कराएंगे और वो इस फीरीज का फायदा उठा सकते हैं बीएच निमबर का फायदा उठा सकते हैं और अपनी काड़ी पे बीएच सीरीज लेकर के एक राज्य से दूसरे जाते समय उनको कोई भी परिशानी नहीं आने वाली है किसी तरीके का कोई नहीं देना होगा मैं पहले ही बता चुका हूं नहीं किसी तरीके का कोई नया रिजिस्ट्रेशन कराने की जरूत पड़ेगी बिलकुल गौरब बहुत-बहुत धन्यवाद हमर से जुड़ने के ल रही हैं. लेकिन सबसे बड़ा जो एक सच है वो ये भी है कि योजनाओं को लागू किये जाने से पहले उनकी जमीनी हकीकत कर एक बार आकलन करना भी सरकार की जिम्मेदारी है और यह जिम्मेदारी पूरी हो तो शायद जो योजनाइं लागू की जाती हैं उनका लाभ M-K-N.